हेलो दोस्तों, मैं हूं Tilak और स्वागत है आप सभी का बाइकर्स पॉइंट चैनल पे। आज हमारे पास है होंडा की CB Shine 125 का disc brake variant black colour के साथ। इस बाइक में आपको क्या क्या फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, Mileage और Top Speed कितनी है, इसकी ड्रम और डिस्क ब्रेक की डिटेल, ऑन रोड कीमत क्या है, ये सारी जानकारी मैं आपको आज के इस वीडियो में देने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक बने रहना। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं इस बाइक के फ्रंट प्रोफाइल से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ग्लॉसी ब्लैक कलर का आपको विंडशील्ड का ग्लास मिल जाता है, जिसके नीचे आपको होंडा की स्टिकर वर्क मिलती है। काफ़ी शानदार यहाँ पे आपको क्रोम के स्ट्रिप का वर्क मिलता है, जो कि इस बाइक के लुक को काफ़ी प्रीमियम बनाती है। और दोस्तों इसके फ्रंट में आपको multi reflector halogen headlamp setup मिल जाता है, लो बीम और हाई बीम के साथ। बाकी वाइजर के साइड में आपको थ्री टोन कलर के काफ़ी शानदार ग्राफिक के वर्क मिल जाते हैं। हेलोजन बल्ब के यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं, जो कि फुल फ्लेक्सिबल दिए गए हैं। नीचे में यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन प्लेट लगाने की जगह देख सकते हो। ग्लॉसी ब्लैक कलर का काफ़ी शानदार फाइबर बॉडी के साथ इसका फ्रंट वाला मडगार्ड मिल जाता है। और इसके साथ साथ दोस्तों इसके फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक टाइप के सस्पेंशन मिलते हैं, जिसके दोनों ओर आप रिफ्लेक्टर देख सकते हो। सेफ्टी की बात करें तो इस बाइक में आपको कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। 240 mm डायमीटर का यहाँ पे आपको फ्रंट वाला डिस्क ब्रेक मिलता है। और इसके साथ साथ 80 100 18 का यहाँ पे कंपनी ने आपको ट्यूबलेस टायर प्रोवाइड करा है, 18 इंचेस के ब्लैक कलर के अलॉय के साथ। एलॉय पे आपको कोई भी स्टिकर वर्क देखने को नहीं मिलता है। इसके राइट साइड की प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ से आप इस बाइक का पूरा राइट साइड का प्रोफाइल देख सकते हो, कुछ इस तरह का मिल जाता है। फ्यूल टैंक पे आपको काफ़ी शानदार थ्री टोन कलर के ग्राफिक वर्क मिल जाते हैं। और दोस्तों होंडा की आपको बैजिंग मिल जाती है थ्री डी में क्रोम के फिनिश के साथ। 10.5 लीटर्स कैपेसिटी के साथ इसकी फ्यूल टैंक आती है। फुल मेटल बॉडी आपको देखने को मिल जाता है। बाकी इसके आगे की ओर चले तो यहाँ पे आपको हैंडल के सेंटर में होंडा की बैजिंग देखने को मिल जाती है। स्प्लिट टाइप के फुल एनालॉग टाइप के आपको मीटर कंसोल मिल जाते हैं, जो कि कंपनी को न्यू अपडेट करने चाहिए थे। कंसोल के लेफ्ट साइड में आपको स्पीडोमीटर मिलता है, ओडोमीटर आप देख सकते हो। सेंटर में आपको टर्न इंडिकेटर की वार्निंग मिल जाती है, हेडलाइट की आपको वार्निंग मिल जाती है। और यहाँ पे आप कंसोल के राइट साइड में देख सकते हो फ्यूल गज मिल जाता है, गियर न्यूट्रल की आपको वार्निंग मिल जाती है, चेक इंजन की लाइट मिल जाती है। इसके साथ साथ आपको साइड स्टैंड की वार्निंग मिल जाती है। इसके राइट हैंडल पे चले तो यहाँ पे आपको रेड कलर का सेल्फ स्टार्ट का स्विच और यहाँ पे आपको इंजन किल का स्विच साथ में मिल जाता है। दूसरी ओर चले तो यहाँ पे आपको पासिंग की अपर डिपर की स्विच देख सकते हो, यहाँ भी आपको साथ में मिल जाता है। और इसके साथ साथ टर्न इंडिकेटर और यहाँ पे आपको हॉर्न की स्विच मिल जाती है। और दोस्तों इस बाइक का जो सीट कंफर्ट है वो काफ़ी कंफर्टेबल आपको मिल जाता है। कुशन काफ़ी सॉफ्ट मिलती है पिलियन और राइडर दोनों के लिए। 791 mm की आपको सीट हाइट मिल जाती है। ग्लॉसी ब्लैक कलर फिनिश के साथ इसका ग्रैब हैंडल आता है। सीट काउल पे आप देख सकते हो साइन की आपको स्टिकर वर्क मिल जाती है। नीचे में यहाँ भी आपको ड्यूअल टोन कलर के स्टिकर वर्क मिल जाते हैं।
साइड पैनल पे आपको 125 की स्टिकर वर्क मिलती है और नीचे में यहाँ पे आपको ESP की आपको स्टिकर वर्क देखने को मिल जाती है। ऊपर की ओर चले तो यहाँ पे आपको काफ़ी शानदार क्रोम के ट्रीटमेंट देखने को मिल जाते हैं, जो कि इस बाइक के लुक को काफ़ी प्रीमियम बना रही है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लैक कलर का यहाँ पे आपको किक लीवर मिल जाता है। इंजन पे आपको होंडा की ब्रांडिंग मिल जाती है। इसके साथ साथ ब्लैक कलर का आपको ब्रेक पैड मिलता है। नॉन एडजस्टेबल राइडर का फुटरेस्ट देख सकते हो। 162 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। कैटलिटिक कन्वर्टर आपको देखने को मिल जाता है। इसके इंजन और पावर की बात करें तो इस बाइक में आपको एक सौ तेईस दशमलव नौ चार सी सी का air cool two valve B S six F I engine मिलता है, जो मैक्सिमम पावर जनरेट करता है दस दशमलव आठ पी एस का पचहत्तर सौ आर पी एम पे और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है दस दशमलव नौ एन एम का छः हज़ार आर पी एम पे। फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है। Top Speed आपको 105 किलोमीटर पर आवर का मिल जाता है। यहाँ पे आप पिलियन का एडजस्टेबल फुटरेस्ट देख सकते हो। एग्जॉस्ट के ऊपर काफ़ी शानदार आपको मेटल का मफलर गार्ड मिल जाता है। और दोस्तों इसके रेयर में आपको हाइड्रोलिक टाइप के फुल्ली एडजस्टेबल आपको रेयर में सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं। अस्सी सौ अठारह का यहाँ पे आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है अठारह इंचेस के ब्लैक कलर के लॉय के साथ। और दोस्तों इसके रेयर में आपको 130 mm की ड्रम ब्रेक मिलती है। इसके रेयर प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ से आप इस बाइक का पूरा रेयर प्रोफाइल देख सकते हो। कुछ इस तरह का आपको देखने को मिल जाता है। टेल लाइट के ऊपर आपको होंडा की स्टिकर वर्क मिल जाती है। हेलोजन बल्ब का यहाँ पे आपको टेल लाइट मिलता है, जिसके नीचे आप रेड कलर का रिफ्लेक्टर देख सकते हो। फुल्ली फ्लेक्सिबल यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं हेलोजन बल्ब के। रजिस्ट्रेशन प्लेट लगाने की आप जगह देख सकते हो। इसके दूसरी ओर चले तो यहाँ पे आप सीट काउल पे देख सकते हो, साइन की आपको स्टिकर वर्क मिल जाती है। उसके नीचे आपको ड्यूअल टोन कलर का स्टिकर वर्क मिलता है। सीट लॉकर यहाँ पे आपको मिल जाता है। लेडी पिलियन का यहाँ पे आपको ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड मिल जाता है कुछ फाइबर के वर्क के साथ। फुल चैन सेट की आपको कवरिंग मिल जाती है फाइबर बॉडी की। पिलियन का यहाँ पे आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। आगे की ओर चले तो ये बाइक आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ आती है। साइड स्टैंड कट ऑफ जैसे आपको फीचर्स मिल जाते हैं। Top Speed की बात करें तो 105 किलोमीटर पर आवर का आपको Top Speed मिल जाता है। इसके साथ साथ दोस्तों ये बाइक 60 के एम पी एल की ये बाइक आसानी से माइलेज निकाल करके दे देगी। चलिए दोस्तों फाइनली बात करें इस बाइक की प्राइसिंग की, तो जैसा कि ये डिस्क ब्रेक वेरिएंट है तो इसकी एक शोरूम कीमत है eighty one thousand seven hundred thirty nine rupees और इसकी ऑन रोड कीमत है ninety six thousand five hundred eighty rupees और इसकी ड्रम ब्रेक की एक शोरूम कीमत है seventy seven thousand seven hundred thirty nine rupees और इसकी ऑन रोड कीमत है ninety two thousand one hundred eighty three rupees. ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको दी Krishna motor Akharaghat road Muzaffarpur स्थित शोरूम में। इस शोरूम में आप विजिट कर सकते हो, होंडा की किसी भी बाइक या स्कूटी का टेस्ट ड्राइव ले सकते हो। शोरूम की सारी जानकारी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। दोस्तों आप लोग किसी भी सिटी से और इस बाइक की On Road Price जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सिटी का नाम लिख करके भेज सकते हो। Thank you दोस्तों, वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बाइकर्स पॉइंट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you so much.